क्रिकेट करियर को छोटो समय मैं एक पचे अर को सफलता प्राप्त गर दई नेपाली राष्टे क्रिकेट टिम को कप्तान बने का इस्टार क्रिकेटर संदीप लामिछाने नाबालिक बलतकार को अभियोग मा पुर्पचे का लागी जेल चलान भाय का छन। क्रिकेटर संदीप लामिछाने लाई केंद्रिय कारागार चलान गरीयको छा। मैं चैरे को तो पाहिचो को आधे ए संदी बैमी चानेल एक नामा राखे dai को नुआ बाधा कोद्दोन गर्णाद भाराई आदा ना प्रढंतर राखेड़ मुद्दा को लामिछाने जेल चलान भहे संगई उनी क्रिकेट को बॉल र ब्याट बाट टाड़ा रहने छन। एसोचेट राष्ट का स्टार क्रिकेटर को पहिचान बनाएका लामिछाने को क्रिकेट करियेर मा ततकाल का लागी ब्रेक लागे को छ। विक्रम समद 2017 साल मा श्यांगजा मा जन्मिएका लामिछाने कलीलो उमेर माई आपनो प्रतिभार प्रदसन को बल मा बिश्चो क्रिकेट मा उदाए सन 2018 मा इन्देन प्रिमेर लिग को एगारों ससकरण मा प्रभाव साली प्रदसन गरे पची विश्चो क्रिकेट मा छाप छार्दई गये का संदीपले अन्य चर्चित फ्रेंचाइज लीग अरु मा समेत बलियो उपस्तिती देखाये का थिये पच्छिलो समय नेपाली क्रिकेट टीम को कप्तान को जिम्मिवारी निभाई रहे का बेला गता भदो 21 गते उनी विरुद्ध नाबालिक मा थी बलतकार गरे को उजुरी परे को थियो काठमांडव इस्तित प्रहरी ब्रित्त गौशलामा परे को उजुरी का आधार मा उनी असोज बिश्कते पक्राव परे कप्तान को रूप मा उनको क्रिकेट करियर एक बर सपनी ठिकेन 2038 साल को मंगशिर मा कप्तान बने का संदिप लाई बलतकार को आरोप लागे पछी नेपाल क्रिकेट एसोशेशन ले ततकालाई कप्तान बाट हटायो संदिप ले नेपाल का लागी खेले का 31 दिबसी अंतराष्टे खेल को 39 इनिंग मा 79 विकेट लिये का छन संगई 220 अंतराष्टे का 44 खेल मा 85 विकेट लिये का छन एक दिबसे क्रिकेट मा 170 रट 220 अंतराष्टिये मा संताउन रन बनाएका संदिप को क्रिकेट यात्रा ततकाल का लागी भने ब्रेक लागे को हो अधालतले प्रुपच्चे का लागी कारागार चलान गरे पची प्रहरीले संदिप लाई केंद्रीय कारागार सुनधारा पठाएको छ यो मुद्धा को किनारा न लागे सम्म उनी तेहीं बशने छन मुद्धा को फईशला पची एदिउनी निर्दोस देखियेको खंडमा बल रभ्याट समातेरा फेरी मैदान मा पक्कई उत्रीने छन तर दोशी प्रमारित भए संदिप को क्रिकेट करियर नई समापत हुने छ ग्लोबल टेलिविजन का लागी क्यामेरा मा नरेश मुकतान का साथ मा कोई लास कठायत काठमंडव